बिहार के मुजफरपुर के मोती नगर थाना श्वित्र के दरिया छपरा गाउ में एक साथ साल के गायब हुए बच्चे का शब मिलने से पूरे इलाके में संसनी फैल गई खेत में लोगों को बच्चे का शब बरामत होने की जानकारी के बाद परिजनों ने उसकी शिनाकस्त की बताया जा रहा कि कल देश शाम से ही बच्चा लापता था और वहीं जिसकी खोचबीर में उसकी परिजनों द्वारा रात भर तलाश ज़ारी थी मामले बे परिजनों का आरोप है कि बच्चे का अफ़रण करके उसकी हत्या कर दी गई इस घटना को लेकर परिवार की लोगों ने गाउं के ही एक व्यक्ति पर आरोप लगाया इस घटना के बाद परिजनों में कोवराम मच गया परिजनों का रोरो कर बुरा हाल है वही घटना की सुचना स्थानिया थाने को दी गई, जिसके बाद घटना पर पहुँचे पुलिस मामने की जाच में जुट गई बीटने की सेखों, थान इससे पीचे-पीचे दाट म oluyor, गई बीचेश में इसके बादें होलिगी अनल की जाच में फूटा हुआ है पूरा इतना पानी में डूब रहा है अब फटा पड़ इसको निकालो इसा तो कहीं बहुगा कि हमरा दूगों मोर्साइकल पर दूगरा रहा है लेगे लखा उने जियां के तरह हम जो है कि 5-7 मोर्साइकल को वहां था दोकान खुला हुआ था 5-7 मोर्साइकल मैंने मेरा अप लेकिन मोर्साइकल कोहीं कोछी पता नहीं लगा उसके बाद आयता देखे कि इस गाठी में हाला होड़ा है तो हम लोग पूरे गाठी ताची सो वहां तक लेग दम उधर से लेकर किया पूरे मतलब पजार तक जितना मेरा अहाध है टोटल एक एक जोगार नहीं हुग हम त वहीं पूरे मामले पर एससपी जैंत कांत ने कहा कि पूरे मामले की छानबीन की जा रही है और श्रव को पुलिस द्वारा कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए एसकेम सीच भेज़ दिया गया है इसमें जो भी है घरवालों का बयान लिया गया है और उनकी मदर थी जिनके जन्होंने इस तरीके का बयान दिया है उन्होंने एक विक्ति को मुख आरूपी भी बनाया है जिनकी फैमिली से उनका पूर में विवात था और इसमें सभी पॉइंट्स को हम लोग देख करके ज देर शाम दो युवक घर पर आये थे बच्चा वहीं पर खेल रहा था दोनों बदमाशों द्वारा बच्चे को अपरण कर लिया गया था जिसके बाद सुबह उसका शव मिला फिलाल पोलिस इस मामले में गंभीरता से जाच में जूटी है पंजाब की स्री टीवी के लिए मुझफरपूर से संतोश की रिपोर्ट